तो हें गाइस बलकाम बैक टू दे चैनल, आज मैं आप लोगो को इस PAM 8403 के अम्प्लिफायर बोर्ड को वाइरिंग करने बताऊंगा, इस वीडियो को लास तक देखना और आप लोगो को कम्प्लीट वाइरिंग बताने वाला हों, तो उसके बाद से आप लोगो को कोई भी अम्प्लिफायर बोर्ड में वाइरिंग करने में परिसानी नहीं आएगी, इस अम्प्लिफायर बोर्ड को देखिए ध्यान से, तो यहाँ पर इन लिखा हुआ है, तो इन तीनों पीन में से हमें ओडियो का इंपूट देना है सबसे पहले, ओडियो का इंपूट हम या तो आक्स केबल से या तो फिर ब्लुटूथ मोडियूल से या तो फिर अपने मबाइल फोन किसी मतलब कहीं से भी करेक्ट कर सकते हैं देखिए इसमें से आर है एल है और टी है तो आर का मतलब राइट चैनल एल का मतलब लेट चैनल और टी यह ग्राउंड वाला हो जाएगा हमार उसके बाद ज़स्ट इसके राइट साइड में लिखा हुआ है वालट और ग्राउंड जी एड़ी का मतलब ग्राउंड होता है फालbels डी काम में पावर सप्ला का पॉजिव यहां पर करेक्ट करना है और यहां पर ग्राउंड यानिकी नेगटिव करनेक्ट करना है उसके ब लिखत वो यहाँ पर शिंबॉल भी दियाु है और यहाँ पर भी रैट चैनल में पर वैकिति लो नेर्ट से करोगा है तो आईए अबुं सबी को को मैं connect कर लेता हूं जैसे कि दो speakers यहां पर speakers मैं इन दोनों को use कर रहा हूं यह 80C रुपए में local market में मुझे मिला था और यह 5 से 10 watt का आप use कर सकते हो maximum 10 watt का use कर लेना तो मैं अब speakers के wire को सबसे पहले connect कर देता हूं positive और negative देखते हुए इन दोनों speakers को मैंने इस amplifier board पर connect कर दिया अब देखिए इस पर audio input को मैं connect करके दिखाता हूं audio input मैं इसमें aux cable से connect करने वाला हूं तो aux cable में total 3 wires होते हैं तीन wires एक होता है अमारा ground का ground वाला जो pin होता है वो यह वाला होता है यह होता हमारा right का यह होता है left का तो continuity से जब आप चेक करोगे multimeter से मैंने continuity चेक करने बताया है अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा multimeter यूज करने वाला तो link मैंने description में दे दिया है वहां से आप जा करके सीख सकते हो यहां से चेक करोगे इन तीनों wires में न तो मेरा आ रहा है कि यह जो पिला वाला wire है वो ground है और बाकी यह दोनों left और right का है तो यह जो हमारा beach वाला ground है पिला वाला उसे हमें beach में connect करना है इन तीनों के audio input वाले मैं से तो मैं इसे beach में यहां पर solder कर देता हूं easily ध्यान देना solder करते हूं वक्त आपके जो wires हैं left right और ground के वो एक दूसरे में touch नहीं होना चाहिए तब सही से काम करेगा तो देखिए मैं ground और एक channel को connect कर दिया और दूसरा channel को भी कुछ इसी प्रकार से मैंने यहां पर connect कर दिया है अब हमें इसमें power supply के wire को connect करना है power supply के लिए मैं यहां पर use कर रहा हूं 3.7V का lithium ion battery देखिए यह दोनों बैटरी को मैंने parallel में connect कर दिया है ताकि अच्छा ampere हमें मिल सके तो इन दोनों का positive और negative मैं direct connect कर देता हूं इसी amplifier board पर यहां पर मैं कोई सा भी switch add नहीं कर रहा हूं आप चाहें तो switch add कर सकते हो power on off करने के लिए देखिए positive wire को मैं इसके positive में connect कर देता हूं जहां पर 5V लिखावा है उस वाले में और negative wire को मैं connect कर देता हूं इसके negative में और आप देख सकते हो कुछ इस परकार से अभी आवाज आ रही थी इन दोनों speaker से और अब मैं check करके दिखाता हूं इसके sound के quality को sound quality देखिए अपने phone में मैं लगाता हूं direct aux cable को आईए अब base और treble का connection करने में बताता हूं जिसका connection करने के लिए हमें कुछ components के जुरत पड़ेंगे जिसमें से है हमारा 103K 2PF, 104K 2PF और दो register चाहिए हमें 4.7 किलो ओम का अगर आपने potentiometer का wiring का वीडियो नहीं देखा है तो वह भी देख लेना आपके लिए यह समझने में बहुत आसानी होगा तो देखिए potentiometer का wiring कैसे करते हैं वो मैंने उस वीडियो में explain किया हुआ है अब देखिए थोड़ा सा फिर भी मैं इसमें बता देता हूँ यह हम dual channel का use कर रहे हैं potentiometer क्योंकि हम दो speakers connect किये हुए हैं इस amplifier board में left channel के लिए और right channel के लिए इस dual channel के potentiometer में भी देखिए तीन pin का एक channel इस side हो जाएगा जिसमें से ये दोनों पहला वाला pin है potentiometer का audio input का ये बीच वाला दोनो pin है हमारा audio output का और तीसरा वाला pin ground का ground का सभी में same होगा तो दोनो channel को मैंने एक साथ में connect कर दिया है और यहां से एक wire connect कर दूँगा इसमें भी देखिए ground को मैंने साथ में connect कर दिया है और यहां पर भी dual channel का use होगा एक channel इस side एक channel इस side volume में भी same इसी परकार से है बीच वाले से audio output गया हुआ है जो की direct amplifier board के input में गया हुआ है और यह तीसरा वाला pin हमारा ground है अब देखिए wiring कैसे करना है मैं बता दे जा रहा हूँ सबसे पहले हमें लेना है 103K PF को और उसे connect कर देना है जो base वाला potentiometer है उसके पहले वाले pin और दूसरे वाले pin में कुछ इस परकार से एक channel में हमारा connect हो गया PF पहले वाले pin और दूसरे वाले pin में PF का कोई positive negative नहीं होता है तो हम किसी side से भी connect कर सकते हैं तो यह एक channel में connect हो गया इसी परकार से हमें दूसरे वाले channel यानि कि इसके पीछे वाले चैनल में भी कुछ इस परकार से connect कर देना है दोनों PF को connect करने के बाद अब हमें लेना है 4.7 किलो ओम का register या तो फिर 4700 ओम का बोल लो दोनों बात बराबर है और इसे हमें connect करना है जो base वाला potentiometer है उसके बीच वाले pin में ऐसे connect कर देना है पहले चैनल वाले में connect करने के बाद हमें दूसरे चैनल वाले के बीच वाले pin में भी हमें connect कर देना है बस हमारा base का circuit बनके तयार हो चुका है अब हमें connect करना है travel वाले circuit को ट्रेबल वाले circuit में बस हमें cable दो ही components connect करना है देखिए base वाले में थोड़ा सा फिर से समझा देता हूँ मैं इस potentiometer के पहले वाले pin और दूसरे वाले pin में 103 के PF को मैंने connect किया हुआ है और बीच वाले pin से 4.7 किलो ohm का register को connect कर दिया है और guys देखिए यहां से हमारा इन दोनों से दोनों चैनलों का output जाएगा base वाले potentiometer से और पहले वाले pin में हमारा audio input जाएगा अब यह तीसरा वाला pin हमारा grounded ही रहेगा अब आईए हम connect करते हैं treble वाले को treble वाले को connect करना और भी आसान है बहुत ही आसान direct हमें क्या करना है 104 के PF को direct connect कर देना है इसके 20 वाले pin में से series में कुछ इस परकार से इसमें भी हमें दोनों चैनलों में connect कर देना है और अब treble का output देखिए base का output तो हमारा register से निकल गया था potentiometer से अब देखिए treble में क्या होगा कि audio output जो जाएगा वह इस capacitor के यहां से जाएगा एक चैनल का यहां से जाएगा दूसरे चैनल का यहां से जाएगा तो कुछ इस तरह से हो गया अब हमें क्या करना है कि जो audio output है base का और treble का दोनों को merge कर देना है यानि कि देखिए यह जो register का एक चैनल का है दूसरा register का एक चैनल का इन दोनों को आपस में हमें यहां पे connect कर देना है इन दोनों PF में देखिए मैं कुछ इस परकार से connect कर देता हूँ एक channel का कुछ इस तरह से connect हो गया और दूसरे channel का भी हमें यहाँ पर connect कर देना है तो guys देख सकते हो base और treble का circuit हमारा बनके कुछ इस परकार से तयार हो चुका है आप ध्यान से देख लो कैसे मैंने connect किया हुआ है अब हमें कुछ wires को connect करने होंगे base, treble और volume वाले potentiometers में भी जाएगा उसके बाद जो यहां से output जाएगा यहां से output जाने का मतलब की base का output और treble का output यानि कि यहां से जो दोनों output जाएगा इन दोनों pin से वो direct हमारा volume के audio input में जाएगा देखिए कैसे connection करना है मैं करके दिखा देता हूँ देखिए सबसे पहले aux के cable को मैं connect करना है यहां पर मैं aux के cable से connect करने जा रहा हूँ आप bluetooth module यूज करना चाहे तो bluetooth module भी यूज कर सकते हो audio input का connection सबका same रहेगा जो ground वाला होगा ना तीनो potentiometer का वो ground तीनो में same होगा तो aux cable के ground वाले को मैं इस potentiometer के ground से connect कर दे रहा हूँ सबसे पहले देखिए यहां पर base वाले के ground में मैंने connect कर दिया उसके बाद जो left और right है ना input वो left और right में connect कर देता हूँ left right का input हमारा कहां पर connect होता है पहले और दूसरे वाले pin में तो यहां पर मैं पहले वाले pin में connect कर देता हूँ उसके बाद दूसरे वाले चैनल में दूसरे वाले audio input का connect कर देता हूँ aux cable वाले को तो कुछ इस तरह से audio input चला गया हमारा base में लेकिन base में तो चला गया audio input aux cable से अब हमें क्या करना है कि treble में भी audio input देना है तो अब हम क्या करेंगे कि parallel में connect कर देंगे जो left channel का इसमें connect हुआ है वही left channel का इसमें connect कर देंगे जो right channel का इसमें connect किया हुआ है वही right channel का उसमें connect कर देंगे तो देखिए एक मैं wire use कर रहा हूँ jumper wire कुछ इसी परकार से connect करने के लिए जैसे मैंने अभी समझाया पैरलल में connection करने हैं देखें left channel को मैं यहाँ पे connect कर देता हूँ इस वाले wire को मैंने aux cable के parallel में connect कर दिया left right और ground में तो जो जो मैंने left right ground connect किया हुआ है वही same wire मैं इसमें भी input देता हूँ जैसे कि जो ground में connected था वह मैं ground में यहाँ पे connect कर देता हूँ और left वाले को left के साथ right वाले को right के साथ audio input यहाँ पे हमारा खाली है क्योंकि अभी तक कहीं भी connection नहीं हुआ है treble वाले में पहला channel का connect हो गया अब दूसरे channel का भी कुछ इसी परकार से हमें connect कर लेना है और बस हमारा wiring कितना simple था base और treble का connection हो गया wiring हमारा base और treble भी बनके ready हो चुका है लेकिन ये तो हमारा circuit बनके ready हुआ अब यहाँ से जो audio output जाएगा वो हमारा इस volume के potentiometer में audio input जाएगा तो देखिए audio यहाँ से output ले जाने के लिए मैं एक और jumper wire का use कर रहा हूँ connect करने के लिए left, right और ground वाले को मैं इस wire से connect कर देता हूँ जहां से दोनों का audio output जाता है left, right इसमें connect कर दिया यहाँ से output और ground वाले को ground से connect कर दिया यहाँ से output वही left, right और ground हमारा direct connect होगा volume के input में volume का input हमारा पहला वाला pin potentiometer का होगा और दूसरा वाला pin भी होगा audio input के लिए और तीसरा वाला pin हमारा ground का होगा जो की दोनों connect होगा दोनों channel का आपस में यह देखिए left, right को मैंने connect कर दिया और ground को भी connect कर देता हूँ बात रही कौन-कौन सा potentiometer का value मैंने use किया हुआ है वो अभी तक आप सभी को नहीं बताया है तो वो मैं अब बताने जा रहा हूँ देखिए जो base और treble का potentiometer है वो मैंने 100-100 kilo ohm का use किया हुआ है आप देख सकते हो यहाँ पे और volume का जो potentiometer है वो मैं 10 kilo ohm का use किया हूँ इस pan 84-03 के लिए मेरे पास 50 kilo ohm का 47 kilo ohm का नहीं था potentiometer तो मैंने यहाँ पे 10 kilo ohm का use किया है लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा 47 या 50 kilo ohm का use कर ले ला as your wish 100 kilo ohm का भी यहाँ पे use कर सकते हो जैसी आपकी इच्छा बाकी यह दोनों 100 kilo ohm के ही use होंगे बेस और ट्रेबल के तो कुछ इस तरह से हमारी wiring भी complete होती है इसकी अब हमें केवल इस amplifier board पे 3.7 volt से 5 volt का power supply का wire को connect करना होगा मैं 3.7 volt के power supply के wire को connect कर रहा हूँ 3.7 volt के battery से positive negative देखते हुए मैं connect कर दे रहा हूँ यहाँ पे चलिए battery को मैंने इसमें connect कर दिया है अब चलिए music को सुनते हैं और base table को चेक करके देखते है अब देख सकते हो यहाँ पे दोनों चैनलों में बज रहा है लेकिन base table का पता नहीं चल रहा होगा अब मैं base बढ़ात करके दिखाता हूँ बेस और treble दोनों को अब हटा करके रिप्लेस करना चाहते हो एक ब्लूटूथ मॉडियूल से ब्लूटूथ मॉडियूल को connect करने के लिए किसी भी amplifier board में Bluetooth के बारे में थोड़ा सा जानना होगा ब्लूटूथ मॉडियूल में क्या होता है कि हम power supply देंगे 5 वल्ट का और Bluetooth से connect करके अपने phone से music को play करेंगे तो यहां से audio output देगा तो वही जो audio output इस Bluetooth module से देगाना वो हमें input में देदेना है डारेक्ट इस amplifier board में या तो फिर अगर आप वॉल्यूम का connection करना चाहते हो तो वॉल्यूम के potentiometer के इन वाले point में connect कर देना है बस उसी परकार से हमें इसके वायर्स को connect कर लेना है और बस हमारा Bluetooth module का connection ready हो जाएगा देखिए इस Bluetooth module में जब आप देखेंगे तो यहां पे दो connector दिया हुआ है एक red है एक white है red वाले में दो point है जिसमें से इस side में आप देखोगे तो लिखा हुआ 5 volt और GND 5 volt यानि कि DC का 5 volt हमें input power supply देना होगा इस point पे इस side वाले pin पे और ground का इस वाले pin पे तो यह Bluetooth module हमारा on हो जाएगा यहां पे आप देखोगे ना तो 12 volt प्लस GND भी लिखा है तो 12 volt का input भी आप दे सकते हो इस module पे लेकिन अभी इस Bluetooth module पे 12 volt दोगे तो काम नहीं करेगा उसके लिए मैं next video में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे काम करेगा बार वोल्ट से भी चला करके यूज कर सकते हो Bluetooth module को guys 5 volt का input कोई भी Bluetooth module में आप दोगे ना तो अगर सही से connection किये रहोगे तो कभी खराब नहीं होगा लेकिन positive वाले को negative में connect कर दोगे और negative वाले को positive में ना बहुत ही जल्दी खराब हो जाता है समझो कि एक भी बार अगर थोड़ा सा टच हो गया ना तो समझो हुआ Bluetooth module पूरा खराब हो गया पूरा replace करना पड़ेगा आपका पैसा बरबाद उसके बाद अब audio output जो यहां से आएगा अब देखिए यहां पे यह जो sockets हैं इस sockets में total चार पीन है चार पीन में से आप इस side देखिए यहां पे लिखा हुआ है सारा चीज लिखा हुआ है पहले L O मतलब की left का output यह जी यह हमारा ground है R O मतलब की right का उसके बाद यह anti इस side वाला यह anti है यानि की antenna का है तो यहां से तीनो वायर आ जाएगा left, right और ground का तो यही जो तीनो वायर है ना left, right और ground का audio output वाला वो हमें इस amplifier board के तीनो input में connect कर देना यहां पे अगर आप volume भी add करना चाहते हो तो volume के input pins जैसे की पहला वा connect करके आप लोगों को play करके भी दिखा देता हूं, यहां पे पहले मैं aux cable वाले wires को खोल देता हूं, यह aux cable वाला system बहुत ही पुराना हो गया, पहले क्या होता था कि aux cable connect करके लोग गाना बजा देते थे अपने phone से या तो फिर कहीं कोई other चीज उज़ करके, सबसे पहले मैं इसमें ground वाले wire को connect कर देता हूं इस potentiometer में, उसके बाद पहले वाले pin में जाएगा potentiometer का एक channel में और दूसरे channel में भी पहले वाले pin में जाएगा audio input, तो कुछ इस परकार से audio input हमने इस potentiometer के pins में connect कर दिया, उसके बाद यहां पे इस potentiometer से जो output जाएगा वो इस amplifier board के input में गया हुआ है, जो बीच वाले pin है ना left, right और ground का वो मैंने इस amplifier board के input में connect कर दिया है, तो कुछ इस तरह से आप connect कर सकते हो Bluetooth module को भी इस amplifier board पे, और अब बात रही इसमें power supply देने की, इसमें power supply देने के लिए भी मैंने बताया यहां पे 5V लिखा हुआ है, तो आप चाहे तो 3 3.7V भी input power supply दे सकते हो, इस Bluetooth module को, तो 3.7V से 5V maximum देना है, 5V से ज्यादा मत देना खराब हो जाएगा, तो यहां पर जो हमने power supply connect किया ना, इस amplifier board पे 3.7V का, वो भी हम direct इसमें connector सकते हैं, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, कि power supply के लिए इस Bluetooth module को देने के लिए, मैं अलग से 3.7 1V की battery को use कर रहा हूँ, प्लस मैनस देखते हुए, मैंने इस connector में connect कर दिया हुआ है, और direct इस connector को मैं इसमें plug-in करूँगा, तो देखिए, यह हमारा on हो जाएगा, और इस amplifier वाले को भी power supply on कर देता हूँ, अभी यह FM mode पे है, अब मैं mode change करता हूँ, इसका, अब यह आ चुगा है हमारा Bluetooth mode पे, मुझे लग रहा है कि यह Bluetooth module मेरा खराब है, एक चनल में मेरा आवाज सही से नहीं आ रही है, इस Bluetooth module से, तो मैं Bluetooth module को मैं replace कर देता हूँ, इस वाले से, हलाकि wiring सारा same रहेगा हमारा, आ यह वाले से, है तो I hope गाज इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को like कर दो, और इस चैनल को आपने अभी सबस्क्राइब नहीं किया है, इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए मिलता हूँ नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई keep watching more videos on this YouTube channel